नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel Sneha Ki Baatein में। मैं हूं स्नेहा और आज हम बनाएंगे gangaur mata ke liye flower की ज्वेलरी। जी हाँ, आजकल flower jewellery काफ़ी ट्रेंड में है, तो क्यों ना हम गणगौर माता के लिए भी आटे से बनने वाली flower jewellery बनाएं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आपको मेरे आज की वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को हिट करें ताकि मेरी आगे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले।
गणगौर माता की ज्वेलरी बनाने के लिए हमें सबसे पहले यहाँ पर चाहिए तीन चौथाई कप गेहूं का आटा। मैंने यहाँ पर आटे को लगाने के लिए थोड़ा सा पानी लिया है और जैसा कि आप देख सकते हैं ये मैंने थोड़ा सा तेल लिया है। जनरली तो आटे में हल्दी डाल के गणगौर माता के गहने बनाए जाते हैं, पर चूँकि आज हम बाज़ार में मिलने वाली flower jewellery जैसी आटे की ज्वेलरी बना रहे हैं तो इसलिए मैं यहाँ पर ये रेड कलर के फूड कलर का इस्तेमाल कर रही हूँ। तो चलिए इस सामग्री से एक थोड़ा सा सेमी स्टिफ सा डो हम तैयार करते हैं। तो ये देखिए, ये मैंने थोड़ा सा फूड कलर आटे में डाल लिया है। आटे में हम थोड़ा सा तेल मिलाए। आटे में हमने तेल इसलिए मिलाया है कि हमारी जो flower jewellery होगी वो अच्छे से चिपक पाएगी। अब मैं थोड़ा थोड़ा पानी डाल के एक डो, तो देखिए ज्वेलरी के लिए हमारा डो मैंने लगा के तैयार कर लिया है। इसी तरह से हम अन्य रंगों के डो भी बना के तैयार करेंगे। देखिए मैंने यहाँ पर पीला, लाल और हरे रंग का डो बना के तैयार कर लिया है। हरे रंग की डो की मात्रा हमने थोड़ी सी कम रखी है क्योंकि इसका इस्तेमाल हमें पत्तियां बनाने में ही करना है। और ये सभी रंग के डो बनाने के लिए मैंने फूड कलर का इस्तेमाल किया है। तो चलिए अब ज्वेलरी को हम बनाने के प्रोसेस की ओर बढ़ते हैं। अब हमने लाल वाले भाग में से थोड़ा सा हिस्सा तोड़ लिया है और अब हमें इसे बेलना है। इस तरह से हमने ये सारे सर्कल रेडी कर लिए हैं। अब हम एक्स्ट्रा आटे को हटा देंगे। अब आटे में से एक छोटा सा टुकड़ा तोड़ना है और उसे इस तरह से हमें लंबा करना है। ये देखिए, ये हमने हमारे जो फूल का पराग होता है वो बनाने के लिए किया है। अब एक एक करके हम इसमें फूलों की पत्तियां चिपकाते चलेंगे। तो चिपकाने का तरीका आप देख लीजिए। ये हमें ऐसे लेना है और इसे इस तरह से रख के ये ऐसे दूसरी तरफ भी ऐसा ही करेंगे। अब हमने ये जो दो पत्तियां चिपकाई है इनके बीच में हमें एक पत्ती चिपकानी है। इस तरह से हाथों की मदद से दबाएंगे।
सेम इस तरफ भी हम ऐसा ही करेंगे। अब एक पत्ती और इधर लगाएंगे।
देखिए हमारा फ्लावर बनके तैयार है और इसी तरह से हमें अन्य फूल बना के भी तैयार करने हैं।
नेक्स्ट हमने हरे वाले पार्ट में से एक छोटा सा हिस्सा लिया है और उसे हमने बेल लिया है। बेलने के बाद इस पार्ट में से हम पत्तियां कट करेंगे। तो पत्तियां मैं नाइफ की सहायता से कट करूंगी। तो देखते हैं पत्तियां कैसे कट करते हैं। इस तरह से हमें पत्तियां काट के रेडी करनी है।
देखिए हमने पत्तियां और फ्लावर बना के रेडी कर लिए हैं और फ्लावर हमारे थोड़े से सूख चुके हैं। तो अब चलिए सबसे पहले हम हमारी gangaur mata के लिए flower का हार बनाते हैं।
तो सबसे पहले हमारे जो ये फ्लावर हैं इनके पीछे का जो एक्स्ट्रा वाला हिस्सा है वो हम नाइफ की मदद से काट के अलग कर देंगे। तो ये देखिए हाथ से थोड़ा सा उससे सही कर देंगे। ये हमें सूखने पे इसलिए करना है कि अगर हम गीले में करेंगे तो हमारे फ्लावर का शेप बिगड़ जाएगा। सारे फ्लावर इसी तरह से हम तैयार कर लेंगे। अब मैंने यहाँ पर एक येलो आटे में से थोड़ी सी लोई तोड़ी है और उसे हाथों की मदद से देखिए इस तरह से चपटा कर लिया है। ये हमारे हार का बेस है, इसी के ऊपर हमें फ्लावर लगाना है। अब मैं थोड़ा सा पानी इस पे लगाऊंगी। ध्यान रखें पानी थोड़ा ही लगाना है, एकदम बहुत ज़्यादा पानी नहीं लगाना है। पानी लगाने के बाद हम फ्लावर्स को इस पे चिपकाएंगे। अब एक एक करके हम फ्लावर को लगाना शुरू करते हैं। तो मैं बीच में से शुरुआत कर रही हूँ। थोड़ा सा हम फ्लावर के पीछे भी लगाएंगे पानी और हल्का सा हाथों की मदद से दबाते हुए एक एक फ्लावर हम पेस्ट करेंगे।
देखिए एक एक करके मैंने पानी लगा के
फ्लावर लगाना शुरू कर दिए हैं। तो इस तरह से हमने येलो फ्लावर लगाए हैं, बीच में रेड लगाया है और आसपास हम यहाँ पे फिर से रेड लगा रहे हैं।
देखिए हमारा हार कितना सुंदर लग रहा है। अब हम इसे एक प्लेट में शिफ्ट करेंगे। हार को हमने प्लेट में शिफ्ट कर दिया है। अब हम इसे और ब्यूटीफुल बनाने के लिए इसमें पत्तियां ऐड करेंगे। पत्तियों को भी पीछे की साइड
हल्का सा एक पानी का हाथ लगाएंगे और ये हमारे हार के साथ हम अटैच करेंगे। देखिए इस तरह से।
इसी तरह से हम बाकी पत्तियां भी लगा के हार को कंप्लीट करेंगे। देखिए सारी पत्तियां लगाने के बाद हमारा हार कितना खूबसूरत लग रहा है और कोई देख के कह भी नहीं सकता है कि ये आटे से बना हुआ है। नेक्स्ट हम बनाएंगे मांग टीका। तो मांग टीका बनाने के लिए मैंने येलो वाले डो के पार्ट में से थोड़ा सा डो लिया है और उसे हाथों की मदद से इस तरह से हमने चपटा कर दिया है। अब हम इसमें फ्लावर लगाना स्टार्ट करते हैं।
इस पर भी हम सबसे पहले पानी लगा लेंगे। पानी लगाने से जो हमारे फ्लावर हैं वो बहुत अच्छे से चिपक जाते हैं।
देखिए हमने मांग टीके में जो फ्लावर लगाया था उसके साइड में भी हमने पत्तियां लगा दी है। होप आप देख पा रहे हैं ये दोनों साइड मैंने पत्तियां लगा दी है। अब हम थोड़ा सा टीके को और डेकोरेट करेंगे।
तो ये यहाँ पे मैंने हरे रंग के पार्ट में से छोटी छोटी सी गोलियां काट ली है और उन्हें भी हम मांग टीके पे लगाएंगे। थोड़ी थोड़ी दूरी पे इस तरह से लगाते चलेंगे। अब मैंने हरी वाली जो बॉल्स चिपकाई थी उनके ऊपर भी अब हमने थोड़ा सा पानी लगा दिया है और पानी लगाने के बाद अब हम येलो वाले पार्ट में से छोटी छोटी गोलियां तोड़ेंगे और उन्हें ग्रीन वाले पार्ट पे लगाएंगे। इस तरह से देखिए, गोलियां हमें छोटी छोटी सी ही लगानी है। तो ये देखिए, अब हम मांग टीके का जो एक्स्ट्रा वाला पार्ट है वो काट के अलग कर देंगे और मांग टीके को भी हम सूखने के लिए रखेंगे। नेक्स्ट हम बनाएंगे इयररिंग्स। तो इयररिंग्स के लिए मैंने फिर से येलो वाले पार्ट में से थोड़ा सा डो लिया है और उसे हमने जैसा हमने मांग टीका बनाने के लिए डो को चपटा किया था वैसा ही हमें उंगलियों की मदद से हल्का सा पानी लगाते हुए उसे चपटा करना है। ये देखिए इस तरह से। अब हमें फ्लावर का जो पीछे वाला हिस्सा है उस पर हल्का सा पानी का हाथ लगाना है। ये देखिए, इसे इस तरह से अटैच करना है। दूसरा भी इसी प्रकार से अटैच करेंगे और एक्स्ट्रा पार्ट हम इनमें से भी निकाल देंगे। ये देखिए, हमारे सुंदर से इयररिंग बनके तैयार हो गए हैं। इन्हें भी अब हम सूखने के लिए रख देंगे। नेक्स्ट ज्वेलरी में हम बनाएंगे रिंग। रिंग के लिए भी मैंने येलो वाले पार्ट में से थोड़ा सा डो लिया है और उसे अब हम लंबा करके थोड़ा सा चपटा करेंगे। और ये देखिए, हमारी फिंगर्स की मदद से इसे हम देखिए ये ऐसा रिंग जैसा शेप बना के तैयार करेंगे और इसे भी अब हम डेकोरेट कर लेते हैं। अब हमने यहाँ पे एक फ्लावर लिया है। ये मैंने थोड़ा एक छोटे साइज का फ्लावर बनाया था तो मैंने वो यहाँ पर लिया है और इसे भी हल्के हाथों से दबाते हुए, होप आप देख पा रहे हैं, ये हमने रिंग बना ली है। रिंग को भी अब हम सूखने के लिए रख देंगे। नेक्स्ट जो हम ज्वेलरी आइटम बनाने वाले हैं तो वो है पायल। पायल बनाने के लिए भी मैंने येलो पार्ट में से ही थोड़ा सा डो लेके उसे हमने इस तरह से हाथों की मदद से लंबा कर लिया है। इसी प्रकार से दूसरा वाला भी हम हिस्सा लेके, क्योंकि पायल हमें दो बनानी है तो हम ये दोनों हिस्सों को लंबा करके तैयार कर लेंगे। पायल के लिए हमने इस तरह से डो को हाथों की मदद से थोड़ा सा पानी लगा दिया है। अब मैंने ये थोड़ा सा डो और पतला करके रखा है और अब हम इसे पायल पे डेकोरेट करेंगे। देखिए इस तरह से, ये देखिए इस तरह से एक बार हम जॉइंट्स पे फिर से थोड़ा सा पानी लगाएंगे और अब हम यहाँ पर और अब हम यहाँ पर सबसे पहले पत्तियां लगाएंगे। तो ये देखिए इस तरह से मैंने दो पत्तियां लगा दी है और उसी के ऊपर एक फ्लावर मैंने लगा दिया है। तो यहाँ पे हमने जो फ्लावर लिया है वो हमने थोड़ा छोटी साइज़ का लिया है। मैंने कुछ छोटी साइज़ की पत्तियां काट के रख ली थी आप अपनी पसंद के अनुसार पत्तियां काट सकते हैं। एक बार पत्तियों पे भी थोड़ा सा पानी लगा देंगे।
कितनी सुंदर सी हमारी पायल लग रही है। इसी तरह से हम दूसरी पायल भी बना के तैयार कर लेंगे। नेक्स्ट जो ज्वेलरी हम बनाएंगे तो वो हम बनाएंगे चूड़ी यानी कि बैंगल। तो बैंगल बनाने के लिए भी हमें येलो वाले पार्ट में से ही थोड़ा सा डो लेके उसे इस तरह से लंबा करना है।
अब हम इसे दो बराबर भागों में बांट देंगे
और अब हम पहले वाले भाग को फिर से और लंबा करेंगे।
फर्स्ट वाले पार्ट को भी हमने बेल के लंबा कर लिया है।
अब हम इसे भी दो बराबर भागों में काट लेंगे इस तरह से, और एक भाग के ऊपर दूसरा भाग ऐसा इस तरह से एक दूसरे में ट्विस्ट करते हुए हम बैंगल के लिए बेसिक शेप बना के तैयार करेंगे। ये देखिए इस तरह से, होप आप देख पा रहे हैं। और ये सारे जो जॉइंट्स हैं उन्हें अच्छे से हम बंद कर देंगे। तो ये देखिए
बैंगल का बेसिक शेप बन के रेडी हो गया है। अब चूंकि हम सारी ज्वेलरी flower jewellery बना रहे हैं तो अब हम इस पे भी फ्लावर लगा के डेकोरेट करते हैं।
सबसे पहले जॉइंट्स पे पानी लगा लेंगे और पहले हम पत्ती चिपकाएंगे इस तरह से। देखिए, होप आप देख पा रहे हैं। पत्ती के ऊपर भी पानी लगा देंगे और अब हम फ्लावर पे भी थोड़ा सा पानी लगा के चिपकाएंगे। देखिए
हमारी सुंदर सी बैंगल भी बनके तैयार हो गई है। इसे भी अब हम सूखने के लिए रख देंगे और इसी तरह से हम दूसरी बैंगल भी रेडी करेंगे। नेक्स्ट जो हम ज्वेलरी का आइटम बनाएंगे तो वो है बिछिया, क्योंकि बिछिया के बिना तो श्रृंगार अधूरा माना जाता है।
तो मैंने येलो वाले पार्ट में से फिर से थोड़ा सा डो लिया है और अब हम इसे चपटा करके हाथों की मदद से ऐसा एक रिंग जैसा शेप देंगे।
होप आप देख पा रहे हैं।
और अब हम इस पर हल्का सा पानी लगाएंगे और हमारी बिछिया को भी हम डेकोरेट करेंगे। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर इसमें छोटे-छोटे से कलरफुल बॉल्स लगा रही हूँ।
ये देखिए हमारी सुंदर सी बिछिया बनके तैयार है और इसी तरह हम दूसरी बिछिया भी बना लेंगे।
तो देखिए हमारी सुंदर सी ट्रेंडी flower jewellery Gangaur mata की पूजा के लिए तैयार है। Thanks for watching.